नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। आगामी लोकसभा चुनाव के चलते हर एक राजनीतिक दल ने जोरों शोरों से तैयारियां शुरू कर दी हैं। दावे किए जा रहे हैं इन सभी राजनीतिक दलों की तरफ से कि केंद्र में जो इस वक्त मोदी सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी हुई है, उसे हरा कर रहेंगे, हटा कर रहेंगे। इंडिया गठबंधन जिसमें 28 राजनीतिक दल शामिल हैं और कोशिशें ये की जा रही हैं कि अब इसमें बाकी के कुछ और राजनीतिक दलों को भी शामिल किया जाए। ऐसे में यूपी की सियासत में हड़कंप मचा हुआ है, सवाल उठ रहे हैं, मांग की जा रही है बहुजन समाज पार्टी को लेकर कि अब बहुजन समाज पार्टी को इस गठबंधन में शामिल किया जाना चाहिए। कांग्रेस की तरफ से लाख कोशिशें जारी हैं और दूसरी ही तरफ समाजवादी पार्टी यहां पर हाथ पैर मारती हुई नजर आई कि बसपा इसमें शामिल नहीं होनी चाहिए, लेकिन अचानक से सुर बदल गए सपा प्रमुख akhilesh yadav के भी। क्या वाकई में बीजेपी को हराने के लिए बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो mayawati इस गठबंधन से जुड़ जाएंगी? क्या वाकई में यहां पर सब कुछ भुलाकर समाजवादी पार्टी के साथ जो आ, विवाद देखा गया है उसे भूलकर, गेस्ट हाउस कांड को भूलकर क्या वह साथ आना पसंद करेंगी या फिर नहीं? ये बड़ा सवाल उठता है। अगर mayawati इस इंडिया गठबंधन में आ जाती हैं तो क्या प्रधानमंत्री पद की दावेदारी के लिए उन्हें आगे किया जाएगा? ये भी बड़ा सवाल है। तो इस खास रिपोर्ट के जरिए आपको समझाएंगे कैसे यूपी की सियासत में सियासी भूचाल आ चुका है, आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है और कई विपक्षी दलों के नेताओं ने बयान देना भी शुरू कर दिया है। शुरुआत करते हैं यहां पर एआईएमआईएम से। जी हां, जानकारी दे दें कि अब यहां पर एक और बड़ा बयान सामने आ चुका है। एआईएमआईएम की तरफ से बड़ा बयान दिया गया है mayawati के लिए। एआईएमआईएम के नेता आसिम वकार ने कहा, mayawati एक सम्मानित नेता हैं। वह साफ तौर पर यहां पर अपनी बात रखते हुए नजर आए हैं। सीटों और उम्मीदवारों की संख्या पर उनकी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ही आखिरी फैसला लेंगे। उनका कहना है कि mayawati एक सम्मानित नेता हैं, इसलिए mayawati को प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनाया जाना चाहिए। हमारे गठबंधन को लेकर अभी किसी से कोई बात नहीं चल रही है। एआईएमआईएम के दरवाजे सभी दलों के लिए खुले हुए हैं। बीजेपी को छोड़कर आ, हम सभी सेकुलर दलों के साथ हाथ मिलाने के लिए तैयार हैं। यहां पर इंडिया गठबंधन में क्या कुछ चल रहा है देखा जाए तो पीएम मोदी का जो विजय रथ है उसे रोकने की कोशिश की जा रही है। लोकसभा चुनाव में बीजेपी की अगुवाई वाले एनडीए की हैट्रिक रोकने के लिए कांग्रेस पार्टी लगातार आरजेडी, आम आदमी पार्टी, समाजवादी और शिवसेना के साथ सीट बंटवारे को लेकर बातचीत कर रही है, लेकिन चारों ही सूबों, सूबों में कोई बात नहीं बनी है। ऐसे में क्षेत्रीय पार्टियों के साथ सीटों को लेकर भी घमासान जारी है। तो फिलहाल यहां पर देखा जाए mayawati को प्रधानमंत्री पद की दावेदारी के लिए आगे कर दिया जाए, ये बात रखी है आसिम वकार ने। और उनका कहना है कि उत्तर प्रदेश में दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के लिए पार्टी बीजेपी को छोड़कर किसी भी दल के साथ जुड़ना चाहेगी। अब रुख कर लिया जाए यहाँ पर बसपा सांसद मलूक नागर के बयान की तरफ। मलूक ना, मलूक नागर जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो mayawati पर सब कुछ निर्भर करता है कि उनका अंतिम फैसला क्या होगा। वह कहते हैं कि कांग्रेस को उनसे माफी मांगनी चाहिए और उन्हें प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बना देना चाहिए। अब यही सवाल उठते हैं कि कांग्रेस क्या mayawati से माफी मांगेगी। सवाल यहाँ पर यह भी है कि कांग्रेस से जो यहाँ पर जो अध्यक्ष हैं कांग्रेस पार्टी से, वहीं अगर बात की जाए कांग्रेस के दिग्गज नेता अविनाश पांडे के बारे में, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि बसपा के संपर्क में इंडिया गठबंधन के लोग बने हुए हैं और देखा जाए तो कांग्रेस अहम रणनीतियों पर काम कर रही है। और इसी बीच यहाँ पर akhilesh yadav के भी बयान सामने आए। akhilesh yadav जो बलिया पहुंचे और बलिया में उन्होंने साफ तौर पर कहा कि गठबंधन में शामिल हो भी जाती हैं तो भरोसे की गारंटी कौन लेगा। तो उसी बयान को लेकर mayawati भी भड़कती हुई नजर आई। सोशल मीडिया पर उन्होंने ट्वीट किए, दलित और गरीब पिछड़े वर्ग को लेकर उन्होंने अपनी बात रखी और साथ ही साथ akhilesh yadav को अपने गिरेवान में झांकने की नसीहत भी दे डाली। इतना ही नहीं, mayawati यहां पर चुप नहीं बैठी, बल्कि mayawati ने तो ये तक कह दिया कि उनकी जान को खतरा है और योगी सरकार से वह सुरक्षा की मांग करती हुई भी नजर आई। ऐसे में देखा गया है कि अब akhilesh yadav ने अपने सुर बदल दिए हैं। akhilesh yadav ने हाल ही में सपा नेताओं के साथ लखनऊ के सपा कार्यालय में बैठक की और इस बैठक में कहा कि बसपा सुप्रीमो mayawati वरिष्ठ नेता हैं, हम सब उनका सम्मान करते हैं, मैं भी करता हूं और आप सब भी स्वीकार और आप सब भी करें। सूत्रों की माने सामने आया कि akhilesh yadav ने कहा कि सपा नेता mayawati के खिलाफ कोई कुछ ना बोले। बसपा के इंडिया गठबंधन में आने को लेकर समाजवादी पार्टी के प्रमुख akhilesh yadav कहते हैं कि बसपा को इंडिया गठबंधन में लाने के लिए कांग्रेस उनसे बातचीत कर रही है। akhilesh yadav ने यह तक कहा कि बसपा के इंडिया गठबंधन में शामिल होने से हमें कोई आपत्ति नहीं। बलिया में mayawati पर जो बयान दिया गया वो गलत तरीके से समझाया गया। मेरा संदर्भ था कि हर जगह को मोदी की गारंटी का पोस्टर लगा है, ऐसे में हंसी में बात निकल गई कि चुनाव के बाद गारंटी कौन लेगा। मेरी मंशा कुछ ऐसा कहने की नहीं थी। अखिलेश कहते हैं कि बीजेपी को रोकने के लिए जो भी उनके विरोध में है उसे हम गले लगाएंगे। akhilesh yadav के इस बयान के बाद सियासी सरगर्मियां तेज हो गईं। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष का बयान ऐसे समय में आया जब मंगलवार को दिल्ली में कांग्रेस और सपा ने यूपी में सीट बंटवारे को लेकर चर्चा की और इस बैठक में सपा की ओर से हिस्सा लेने गए पार्टी के वरिष्ठ नेता रामगोपाल यादव ने कहा कि मीटिंग में सभी सीटों को लेकर चर्चा की गई और बारह जनवरी को अगली मीटिंग होगी। तो फिलहाल देखा जाए बारह जनवरी को अगली मीटिंग होगी, तब सीट शेयरिंग को लेकर फैसला लिया जाएगा। मालूम हो कि उत्तर प्रदेश में अस्सी लोकसभा सीटें हैं और अस्सी में से पैंसठ सीटों की मांग की akhilesh yadav ने, लेकिन वह कहते हैं कि आरएलडी के जो प्रमुख हैं जयंत चौधरी, जो उनके भरोसेमंद नेता हैं, करीबी नेता हैं और उनकी पार्टी के साथ उनका गठबंधन भी है। रालोद समाजवादी पार्टी और आजाद समाज पार्टी जो यूपी में गठबंधन बनाए हुए हैं।
ऐसे में अखिलेश कहते हैं कि पैंसठ सीटों पर तो उनकी मांग है, लेकिन आठ सीटों की मांग जयंत चौधरी ने की है, उन्हें आठ सीटें दी जाएंगी और दूसरी ही तरफ चंद्रशेखर आजाद को भी सीटें मिलेंगी। अब देखने वाली बात होगी कि मायावती इस गठबंधन में आ जाती हैं तो यूपी में वह कितनी सीटों पर मांग रखेंगी, क्योंकि akhilesh yadav का कहना, समाजवादी पार्टी का कहना ये तक रहा है कि सीट बंटवारे को लेकर mayawati यहां पर देखा जाए राजनीति कर सकती हैं, वह सीट शेयर करती हुई नजर नहीं आएंगी, ना ही करने देंगी। लेकिन कांग्रेस कहती है कि दलित और पिछड़े वोट बैंक को बसपा के जरिए ही साधा जा सकता है। अब देखना होगा कि mayawati को क्या कांग्रेस पार्टी वाकई में साथ में लेकर आ पाएगी, क्या वाकई में akhilesh yadav ने जो बयान दिया है अपने इस बयान पर अब वह खरे उतरेंगे, क्या सब कुछ भुलाकर आरोप प्रत्यारोप के सिलसिले को हटाकर वह अपनी बुआ की तरफ रुख करना चाहेंगे। आखिरकार यहां पर क्या कुछ अहम फैसला सुनने को मिलेगा आने वाले समय में? आखिरकार इंडिया गठबंधन में बसपा शामिल होगी या फिर नहीं? आखिरकार क्या वाकई में प्रधानमंत्री पद की दावेदारी के लिए अब mayawati को आगे कर दिया जाएगा? क्या कुछ फैसला होगा akhilesh yadav dimple yadav का, क्योंकि dimple yadav का बॉन्ड mayawati के साथ काफी बेहतरीन देखने को मिला है और वहीं यहां पर प्रधानमंत्री पद की दावेदारी के लिए किसे आगे किया जाएगा, क्योंकि mallikarjun khadge से लेकर अरविंद केजरीवाल, प्रियंका गांधी, राहुल गांधी, ममता बनर्जी ऐसे तमाम नाम आगे बने हुए हैं। देखना होगा कि mayawati को क्या ये पद, ये उम्मीदवारी सौंपी जाएगी। इस पर आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।